चलिए जी, आज जो हमें टॉपिक डिस्कस करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने आप में। एक्चुअली क्या है कि जो बच्चे अभी सी एस ज्वाइन करना चाह रहे हैं, जिन्हें लाइक चॉइस है कि हमें सी एस ज्वाइन करना है, तो सी एस ज्वाइन करने से पहले उनको C S executive entrance test देना पड़ता है, जिसे हम C S double E T बोलते हैं। तो कई बार लैक ऑफ नॉलेज ये नहीं पता चलता कि हमें इसके लिए रजिस्ट्रेशन कब तक कराना है। तो जो बच्चे अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं उनके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है कि अगर अभी वो क्लास ट्वेल्थ में हैं और अपने एग्ज़ाम्स भी दे रहे हैं तो इसकी जो लास्ट डेट है ना रजिस्ट्रेशन कराने की, वो कहीं ना कहीं मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, जिसके एग्ज़ाम होने वाले हैं मई 2021 में। फिर दोबारा से मैं अपनी बात रिपीट कर रही हूँ, सी एस करने के लिए, सी एस करने से पहले C S executive entrance test देना पड़ता है, जिसको हम शॉर्टकट में C S double E T बोल सकते हैं। अब ये C S double E T exam कब होगा? तो अगर मैं एग्ज़ाम की बात बताऊं तो ये होगा मई 2021 में। It means जो कमिंग अभी C S double E T का पेपर आने वाला है वो है मई 2021 में। लेकिन मुद्दा ये उठता है कि ये C S double E T का एग्ज़ाम जो है वो किस किस को देना है, तो मैं आंसर क्लियर कर देती हूँ, ये सभी बच्चों को देना है। कोई बच्चा बोलता है मैम अभी तो हम क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दे रहे हैं, अपीयर हो रहे हैं, क्या हम दे सकते हैं? अगर आपका एडमिट कार्ड आ चुका है तो आप दे सकते हो। कोई बच्चा ये भी क्वेरी कर सकता है कि मैम हमने तो ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी कर ली है तो भी हमें देना है। जी हाँ, आपको बिल्कुल देना है। It means अभी यहाँ पे रिलैक्सेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, सभी को ऑलमोस्ट कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशन छोड़ के, और सभी बच्चों को एक्सेप्शनल सिचुएशन क्या है वो एक लेटर ऑन वीडियो में आप देख सकते हो, अदरवाइज सभी को ही देना है। ओके, आप ये समझ के चलिए ऑलमोस्ट सभी को देना है। तो हम मान सकते हैं कि अगर कोई बच्चा सी एस ज्वाइन करना चाहता है तो उसके लिए जो उसे एग्ज़ाम देना होगा वो मई 2021 में देना होगा। लेकिन उससे आगे मैं एक और चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि अगर आप उस एग्ज़ाम को देना चाहते हो, आप उसमें अपीयर होना चाहते हो, तो उसमें अपीयर होने के लिए आपको इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरीज के पास अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। It means आप icsi पे रजिस्ट्रेशन कराओगे तभी आप उस मई वाले एग्जाम में अपीयर हो सकते हो। Now point to be noted here कि मैम ये बता दीजिए कि अगर हमें मई 2021 में वो एग्ज़ाम में अपीयर होना, एग्ज़ाम देना है, तो उसके लिए हमें रजिस्ट्रेशन कब तक कराना है। तो उसके लिए मैं आज थोड़ा सा क्लियर आपको कर देती हूँ कि किस तरीके से आप कब तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। तो देखिए यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे, ये icsi का ही अनाउंसमेंट है, मई 2021 session, company secretary, company secretary executive entrance test, this is the company secretary executive entrance test. ये आपको दिखाई दे रहा होगा C S double E T का एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कि C S double E T जो है उस shall be held on eighth May 2021। It means इसका जो एग्जाम होने वाला है वो किस दिन होगा, तारीख भी डिफाइन कर दी है, डेट भी डिफाइन कर दिया है, that is the eighth May 2021।
और दिन भी डिफाइन कर दिया है, दिन है आपका सैटरडे। इट मीन्स सैटरडे को ये एग्ज़ाम होने वाला है, तो ये भी आपको ध्यान रखने वाली बात है। अब अगले मुद्दे की ओर चलते हैं। यहाँ तक हमने ये बात क्लियर कर ली कि ये एग्ज़ाम कौन से तारीख को और कौन से दिन को होगा, कौन से मंथ में होगा, ये भी हमें क्लियर हो गया। Next, it is hereby inform that registration for company secretary exam CSEET May 2021 session shall be commence. Start कब से हुए हैं? स्टार्ट हुए हैं सिक्सटीन ऑफ दिसंबर 2020 से, और इसकी जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की, इट मीन्स अगर मैं आपके साथ बोलूँ कि इसकी जो आखिरी तारीख है रजिस्ट्रेशन की, तो दैट इज़ द, ये हम कह सकते हैं fifteenth April, that is the fifteenth April 2021। ध्यान देने वाली बात यहाँ पे फिर से समझिए, इट मीन्स ये जो एग्ज़ाम होने वाला है वो है मई 2021 and the day is Saturday. First entrance, मतलब अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो या ग्रेजुएशन कर रहे हो तो आपको मई 2021 के लिए 8 मई को ये पेपर होगा। उसी के साथ साथ इसकी रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हुए थे वो 16 दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं, और लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन की जो बहुत इंपॉर्टेंट है that is the fifteenth April 2021, fifteenth April 2021, please ध्यान देना इस बात पे। और रजिस्ट्रेशन कैसे करा सकते हैं ये आप हमारी जो चैनल है CS PREETI SINGH CLASSES उसे सब्सक्राइब करिए, उसमें आप डालोगे तो ऑटोमेटिक आ जाएगा कि कैसे रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ओके, और फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए कनेक्टेड टू द CS आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको डेली बेसिस फर्दर अपडेट्स मिलती रहेंगी। मैं फिर से लास्ट टाइम एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, अगर आप मई में एग्ज़ाम देने वाले हो CSEET का तो आप 15 अप्रैल 2021 तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। लास्ट डेट 15 अप्रैल 2021 है। तो जिन बच्चों को नहीं पता थी प्लीज़ आप जल्दी से जल्दी अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। अभी मार्च भी है वैसे तो, और पूरा तो नहीं लेकिन हाफ अप्रैल है। 15 अप्रैल तक आप अपना रजिस्टर करा के अपने मई अटेम्प्ट में क्या हो सकते हो, अपीयर हो सकते हो। उसी के साथ साथ आपको फर्दर अपडेट्स के लिए जैसे कि स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। Thank you and have a nice day.